हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप मैं पंकर युपाते हैं एक बार फिर आपका आर्ट के टीचर चैनल में स्वाहधत करता हूँ हर तरह फुराना की महावारी से सभी परिसान हैं कोविड-19 की संख्या इंक्रीज होती जा रही है एक ऐसा वाइरस जिसने ना कभी गरिक देखा ना अमेल देखा जिसने भी कभी चरह से लपारवाई हुदी वो इसका शिकार हो जिसने दुनिया में त्रही त्रही मचा के रख जैसा कि आपको मालूप होना सदी के महानायग ज्यान के सब्रकोस क्री अमिदाब बच्चल जी भी इस कोविड-19 के शिकार हो रियल लाइफ में इन्होंने काफी फाइट किया है और दुसमनों को दूल भी जचा जिए लेकिन अब रियल लाइफ में इनकी फाइट हो जी हा कोरोना से इनकी फाइट है और हमें उमीद है कि ये इसे मात भी देंगा तू न थकेगा कभी तू न थमेगा कभी तू न मुरेगा कभी करसपद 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 अगनिपद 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 जी हां दोस्तों आज की टिक्टोरियर में मैंने हमिताब ब के जरिए हम उनकी और देशवासियों की जो भी COVID-19 से गरस्थ उनके लिए इस्वर से प्रातना करते हैं कि वो जल्दी स्वर्ष्थ हो जाए और अपने घरवा पसाद यह महान दिश्थ से है चल रहा मन दिश्थ से है असुष्वे दरग्थ से दोस्तों इस टूटोरियल में मैंने वेट ऑन वेट टेकनोलोजी पे काम किया है यहां पहले इसे ही मैंने लेयर वन पे काम करके रखा है मैंने आपके लिए आई बटन में कुछ लिंक्स दिये हैं जिसमें लेयर वन को कैसे अपलाई करें वो मैंने बताया है यहां से मैं Layer 2 पे काम करना स्टार्ट करता हूँ मैंने उसी कलर के डार्क कलर को लिया है जो मैंने Layer 1 में लिया था आँखों के चारो तरब डार्क सेट्स देते हैं जिसमें आँखों के सेप को बनाया जाता है पूरे फेस के शेप को दिखाने के लिए Layer 2 को धीरे धीरे पूरे फेस में अपलाई करते हैं कुछ पानी ब्रस पे होल्ड करके कलर को ब्लैंट करते हैं पूरी पेंटिंग में तीन-चार ब्रस यूज़ करते हैं जितना भी कलर यूज़ करना है पेंटिंग में मैं ठ्राइ करता हूँ कि ब्रस भी सबके लिए अलग-अलग हो यहाँ पर हमने नाक के स्टेट से इसके स्टेप को दिखाया है उसके बाद लिप्स के सेप को ब्राउन और रेड कलर के मिक्चर से पूरा करते हैं अब हम डार्क सेट से चीन और नेक को पूरा करते हैं अब यह लेयर टू अपलाई किया जाता है जिसके लिए ब्राउन रेड और ब्लू कलर का मिक्चर अपलाई करते हैं लोर लिप्स पर ज्यादा काम नहीं करते हैं इसके सेप को दिखाने के लिए लिप्स के नीचे काम करते हैं अब हम आँखों के डिटेल्स पर काम करते हैं यहां मैं ग्रे और पर्सियन ब्लू के मिक्चर से मैंने यह काम किया है जेनरली आँखों पर यही यूज करते हैं ताकि डाक सेट और लाइट सेट का कॉंबिनेशन दिखे जेंड बार लाइट झाल झाल अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीच कर दें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें आपके नोटिफिकेशन बेल प्रेस करने के बाद ही मेरे हर आने वाले टुटोरियल की जानकारी आपको समय पे मिलती रहेगी उड़ा आपके पे मिलती रहे हैं कि मिलती रहे हैं, आपके नोटिफिके नहीं है, इस चेछ्द कर ददosवे करने के मिलती रहे हैं दोस्तों ध्यान रहे कि आँखों के अंदर के हाइलाइट के लिए आप पेपर वाइट छोड़ सकते हैं या फिर आप मास्किंग ग्लू भी यूज़ कर सकते हैं जिसे की आँखों में रेप्लेक्शन को दिखाया जा सके और यहां आप पूरे फ्रीडम से काम करें अगर आप वाइट इसपेस चोड़ते हैं तो इसका एक अलग इंपोजेंस होता है जैकेट के लिए हमने कोवाल्ट ब्लू और ग्रे के कॉम्बिनेशन से काम किया काम करें ज्रीठ आपन से के ले दुझे काम의 हमने के अभी हैं कि काम काम करें वां तो नपलेक्शन को नपेगाया जातरısı झाल झाल अब मैं face के उपर layer 3 अपलाई करता हूँ यहाँ पे हमें layer 2 completely सूख जाने के बाद ही काम करना होता है तो layer 3 अपलाई करने के पड़े यह आप एक बार confirm हो लें कि यह layer 2 पूरी तरह से सूख गया है आँखों के उपर भी layer 3 अपलाई करते हैं और इसके लिए dark blue और gray color के mixture के यूज़ करते हैं करते हैं करे इसके ले याँ करते हैं फिर उसके बाद नोज में भी इसी कलर से लेयर 3 अपलाई करते हैं फिर उसके बाद नोज में भी इसी कलर से लेयर 3 अपलाई करते हैं फिर इस पे लेयर 3 पूरा होने के बाद अब मैं हेयर पे डिरेक्ट लेयर 2 का यूज करता हूँ आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसके लिए डार्क ग्रे का यूज किया है जिसमें मैंने काफी कम क्वांटिटी में ब्लू कलर का भी यूज किया है बालो में डार्क और लाइट सेट्स को दिखाने की कोशिस की है और बालो के डिरेक्ट सन को ब्रस से ही दिखाते हैं बालो में लेयर 2 के सुखने के बाद हम जीरो नमबर के ब्रस से हेयर के डिरेक्ट सन को दिखाते हैं कि अपया कर दो कि अपया है झाल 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 अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीच कर दें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें आपके नोटिफिकेशन बेल प्रेस करने के बाद ही मेरे हर आने वाले टुटोरियल की जानकारी आपको समय पे मिलती रहेगी आपके बाद है आपके बाद है आपके बाद है कर दो कर दो तो इस तरह से हमारा आज का टुटोरियल खदम होता है थैंक्स फोर वाचिंग इस वीडियो टेल एंड I hope कि आपको ये पोठेट टुटोरियल अच्छा लगा होगा और आपने इसे अभी तक लाइक भी जरूर कर दिया होगा दोस्तो मैं आपके कमेंट का बेट करता हूँ आपके हर कमेंट को मैं पॉईटिवलि लेता हूँ तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट ज़रूर किया करें चाहिए वो चाहे वो नेगेटिव हो या पॉईटिव और अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर दे और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूले आपके नोटिफिकेशन बेल प्रेस करने के बाद ही मेरे हर आने वाले टुटोरियल की जानकारी आपको समय पे मिलती रहेगी Thank you, thank you very much